Hello friends, welcome to Knitting Knife. Friends, आज फिर आप लोगों के लिए बहुत आसान बुनाई डिज़ाइन लेकर आई हूँ मैं। देखिए, इसके लिए मैंने यहाँ पे ये फोर प्लाई कॉटन यार्न ली है, टेन नंबर नीडल्स, दस नंबर सिलाई। और इस पैटर्न के लिए हमने जो स्टिचेस लेने हैं, जो फंदे लेने हैं, सिक्स के मल्टीपल में प्लस फाइव, छः छः के मल्टीपल में पाँच हम एक्स्ट्रा फंदे लेंगे। जैसे मैंने बारह और पाँच तो सत्रह फंदे लिए हैं, सेवनटीन स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। रो वन राइट साइड, पहली सिलाई सीधी तरफ से, पहले फंदे को स्लिप किया, ध्यान से देखिएगा छः फंदों का पैटर्न है। अब एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, पर्ल वन, फिर धागा पीछे ले जाएंगे और एक फंदे को बिना बुने उतारेंगे, इस तरह से स्लिप वन, लेकिन धागा पीछे करके। अब धागा आगे लाके एक फंदे को फिर से उल्टा बुन लेंगे। तो हमने तीन फंदे उल्टा स्लिप उल्टा ऐसे बुन लिए, पर्ल स्लिप पर्ल। अब धागा पीछे ले जाएंगे और तीन फंदे सीधे बुन लेंगे, निट थ्री। और यही छह फंदे हमने पूरी रो में रिपीट करने हैं, ये जो छह फंदे हमने बुने हैं। तो फिर से देखिए, पहले एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा बिना बुने उतारा, धागा आगे एक फंदा उल्टा, फिर तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। ये छः छः फंदे हम बार बार रिपीट करते जाएंगे। Keep repeating these six stitches. Last में हमारे चार फंदे रहेंगे, जिनमें हमने एक फंदा उल्टा सीधा उल्टा ऐसे बुन लेना है। स्टार्टिंग में भी हमारा उल्टा सीधा उल्टा आया था, लास्ट का भी उल्टा सीधा उल्टा आएगा और एच स्टिच को हम सीधा बुन लेंगे। तो ऐसे हमने रो वन कंप्लीट की। रो टू रॉन्ग साइड, दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, जैसे हमारे फंदे दिख रहे हैं वैसे हम इन्हें बुनेंगे। पहले फंदे को स्लिप किया, अब ये फंदा हमने उस तरफ से उल्टा बुना था, इसे इस तरफ से सीधा बुनेंगे, धागा आगे लेकर आएंगे। इस फंदे को हमने उस तरफ से भी स्लिप किया था, इस तरफ से भी इसे स्लिप करेंगे। अब अगले फंदे को धागा पीछे ले जाकर सीधा बुनेंगे। ये तीन फंदे जो हमने उस तरफ से सीधे बुने थे, इस तरफ से इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे। Work the stitches as they appear to you, slip the slipped ones. जो स्लिप किए फंदे थे वो स्लिप करते जाएंगे और ऐसे ही हम ये पूरी रो बनाएंगे। फिर से देखिए, एक फंदा हमारा ये सीधा आएगा, फिर इसे स्लिप किया था इसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, दूसरा फंदा ये वाला भी सीधा आएगा, फिर धागा आगे लेकर आएंगे, तीन फंदे उल्टे। तो ये हमने सेकंड रो ऐसे ही बना लेनी है, दूसरी सिलाई ऐसे ही बना लेनी है। देखिए फिर एक लास्ट में एक फंदा सीधा, स्लिप सीधा और एच स्टिच को हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमने रो टू कंप्लीट की।
थर्ड रो तीसरी सिलाई, इसे एग्जैक्टली जैसे हमने रो वन बुनी थी वैसे ही बुनेंगे। तो थोड़ा सा मैं आपको बताती हूँ, देखिए फिर हम जैसे पहली सिलाई बुनी थी वैसे ही बुनेंगे। एक फंदा उल्टा, इस फंदे को हम पहले भी स्लिप कर रहे थे दो सिलाई में, फिर से इसे स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा उल्टा और तीन फंदे सीधे। तो ये अब हम रो वन को ही रिपीट कर रहे हैं थर्ड रो में, इसलिए थोड़ा सा इसे जल्दी कर लेते हैं। उल्टा स्लिप उल्टा, तीन फंदे सीधे। अब ये हमारे तीन फंदे सीधे आने हैं, वन टू थ्री। फिर एक फंदा उल्टा, एक फंदा स्लिप, एक फंदा उल्टा और लास्ट फंदा हमारा जो है वो सीधा जाएगा। और फोर्थ रो चौथी सिलाई फिर से हम दूसरी सिलाई की तरह बुनेंगे। Work row fourth as row two. तो अब हम ये सिलाई पूरी बना लेते हैं। देखिए थोड़ा सा बताती हूँ, इस फंदे को फिर से हमने स्लिप किया चौथी बार, बाकी हम जैसे बुन रहे थे वैसे ही बुनेंगे, तीन उल्टे। तो ऐसे हमने ये फोर्थ रो चौथी सिलाई कंप्लीट कर ली है। ये देखिए तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, फिर से एक फंदा सीधा, स्लिप सीधा और लास्ट फंदा उल्टा। तो ये हमने फोर्थ रो बुन ली। अब ये ही चार सिलाइयाँ हमने जो है देखिए कैसे रिपीट करनी है। जो ये तीन फंदे हम पहला फंदा स्लिप करने के बाद फिफ्थ रो हम बना रहे हैं, पांचवी सिलाई, ये जो हमने उल्टा स्लिप उल्टा बुना था, अब इनको हम तीन सीधे करके बुनेंगे, यानी तीन फंदे हमारे अब शिफ्ट हो जाएंगे। इन्हें हमने सीधा बुन लिया और ये जो तीन हमने सीधे बुने थे इनको हम एक बार उल्टा फिर स्लिप फिर उल्टा ऐसे बुनेंगे। तो पैटर्न तो वही है जो हमने रो वन में बुना, लेकिन अब हम आगे पीछे इसे बुन रहे हैं। अब फिर तीन फंदे सीधे, निट थ्री, फिर एक उल्टा, धागा पीछे, एक स्लिप, धागा आगे, एक उल्टा। फ्रेंड्स जब आपने इस तरफ से स्लिप करना है तो धागा पीछे करके स्लिप कीजिएगा, इस बात का ध्यान रखना होगा। लास्ट में हमारे ये तीन फंदे सीधे आ जाएंगे और एज स्टिच को भी हम सीधा बुन लेंगे ऐसे। तो फिफ्थ रो ऐसे बुनी, सिक्स्थ रो छठी सिलाई, पहले फंदे को स्लिप किया। अब ये तीन फंदे हमारे उस तरफ से सीधे बुने थे, इन्हें इस तरफ से इस बार उल्टा बुनेंगे और ये तीन फंदे जो हमने उल्टा स्लिप उल्टा बुना था इन्हें इस तरफ से सीधा, धागा आगे करके स्लिप, फिर धागा पीछे करके सीधा, फिर धागा आगे लाएंगे तीन उल्टे। तो ये अब हम छह फंदे फिर से ऐसे ही रिपीट करेंगे।
फिर सीधा स्लिप, सीधा, फिर तीन फंदे उल्टे। पूरी रो ऐसे ही करते जाएंगे। लास्ट के जो तीन फंदे उल्टे आएंगे उसके बाद हमारा स्टिच भी उल्टा जाएगा। तो सिक्स रो हमने ऐसे बुनी। अब सेवन्थ और एट्थ रो हम रो फिफ्थ और सिक्स की तरह बुनेंगे, यानी कि दो और सिलाइयाँ हम बिल्कुल ऐसे ही बुनेंगे जैसे अभी हमने बुनी है। तो अब ये दो सिलाइयाँ पहले बना लेते हैं। Work rows seventh and eighth just like rows fifth and sixth respectively. तो अब हम ये बना लेते हैं टू रोज, दो सिलाइयाँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हम ये और टू रोज़ बना चुके हैं, दो सिलाइयाँ। तो ये एट रोज़, आठ सिलाइयाँ ही हमने जब बार बार रिपीट करनी है तो ये हमारा इस तरह से पैटर्न बनेगा। बहुत ही प्यारा सा बारीक बुनाई डिज़ाइन है और इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। जेंट्स Sweaters में भी बहुत ही अच्छा लगने वाला है, ये देखिए। और इसे आप बेबीज़ के प्रोजेक्ट्स में भी यूज़ कर सकते हैं, अपने लिए टॉप बना सकते हैं, कार्डिगन कुछ भी इससे बना सकते हैं। बैक साइड से भी ये बहुत अच्छा लगता है, ये देखिए। तो इसे एक बार ज़रूर आप ट्राई करके और मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा है बनाने के बाद, क्योंकि बहुत आसान है, उल्टे सीधे फंदों का ही पैटर्न है ये। और इसमें आपको जो है थोड़ी सी एक्स्ट्रा वूल लेनी होगी, ज़्यादा नहीं, हल्का सा ही श्रिंक होता है। जैसे अगर 100 ग्राम के लिए आपको 110 ग्राम तक, 100 ग्राम्स के लिए 110 ग्राम्स तक वूल जो है वो इसके लिए लगेगी। और बनाने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जुड़े रहिए चैनल के साथ, देखते रहिए Knitting Knife. Thank you.